गनतंत्र दिवस भाषन आज के समारोह के अध्यक्ष प्रमूक अधिती, उज्य गुरुजन वर्ग और मेरे भाईयों और बहनों मैं आज आपको गनतंत्र दिन के बारे में जानकारे देने वाला हूँ अशा करता हूँ कि आप ध्यान से सुनेंगे 29 अगस्त 1947 को डॉक्टर बापा साभ अंबिड करके नेत्रूत्व में भारत की राज्य घटना बनाने के लिए मसुदा समीती गठीत की थी भूद बैठके और चर्चा सत्र के बाद इस समीती ने सादर किया हुआ अंतिम मसुदा 26 नवंबर 1909 को समीधान समीती ने स्विकार कर लिया था भारत की राज्य घटना 26 नवंबर को पूरी हो गई थी लेकिन ए राज्य घटना 26 जन्वरी 1950 को भारत की जन्ता को समर्पित की गई क्योंकि 1930 में लाहूर अधिवेशन में संपूर्न श्वराज्य की मांग की गई थी और 26 जन्वरी को गनतंत्र दिन मनाने का ठराव पास हुआ था 26 जन्वरी का आईत्याशिक मत्वा कायम रखने के लिए 26 नवंबर को राज्य घटना पूरी होने के बावजूद भी 27 जन्वरी को जन्ता को समर्पित की गई और ए दिन गनतंत्र दिन के रूप में मनाने की घुशना की गई 27 जन्वरी का अर्थ पूर्ण है सबसे उपर का केशरी रंग शक्ति का प्रदर्शन करता है उसके नीचे का सफेद रंग शांती को दर्शाता है और सबसे नीचे का हरा रंग हमारी उन्नती का प्रतिक है बीच में काक नीले रंग का 24 आरी वाला चक्र हमारी एकता का प्रतिक है आज के दिन दिल्ली में बहुत बड़ा समारोफ आयुजित किया जाता है भारतिय सेना विविध कारे करोमों का आयुजिन करती है आज ही के दिन दिल्ली में शूर बालकों को शौर पुरसकार से सम्मानित किया जाता है दिल्ली में भारत ये संस्कूरती की जाकियां का प्रदर्शन हमारी एकता दर्शने के लिए हमारे राज्यों के दौरा किया जाते है आपको गनतन तरजिन की शुफ कामनाओं के साथ मैं आप से विदा लेता हूँ जैहिन